जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अगर पसंद आता है वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर, जबरदस्त तरीके से शेयर भी जरूर करते चलिएगा, अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला Current Affairs. प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत इस साल October 2024 तक नहीं नया रिकॉर्ड बन गया है। 1000 करोड़ बिक्री करने का, दवाओं की बिक्री करने का यह लक्ष्य हासिल कर लिया गया है अक्टूबर महीने तक ही। पिछले महीने, पिछले साल 2023 में, 2023 में यह लक्ष्य दिसंबर महीने में हासिल किया गया था, मतलब यानी कि 2023 में दिसंबर महीने में 1000 करोड़ दवाओं की बिक्री की गई थी, परंतु 2024 में अक्टूबर महीने में ही, यानी कि प्रश्न यहाँ से बन सकता है, अक्टूबर महीने में कितने करोड़ दवाओं का बिक्री प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत किया गया, तो 1000 करोड़ 2024 में। प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना की शुरुआत की गई थी नवंबर 2008 में, इस पॉइंट को भी ध्यान रखना है, इसमें इसे लॉन्च किया गया था। 2014 में भारतीय जन औषधि जो केंद्र है, जन औषधि केंद्र, इसी परियोजना के तहत खोला जाता है। तो जन औषधि केंद्र 2014 में 80 केंद्र खोले गए थे, 80 केंद्रों की संख्या थी। 2024 में 1400 के करीब जन औषधि केंद्र हैं जहाँ की जेनेटिक दवाएं बिकती हैं। WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मिस्र को मलेरिया मुक्त देश घोषित कर दिया गया है। मिस्र यानी कि इजिप्ट, अफ्रीकन देश है। यह वह दुनिया में मिस्र जो है दुनिया का 44वां देश मलेरिया, मलेरिया मुक्त देश बन गया, 44वां दुनिया के स्तर पर, और अफ्रीका का 5वां देश मलेरिया मुक्त देश घोषित हो गया है। 2024 में अगर बात करें, 2024 में मलेरिया मुक्त देश मुक्त घोषित होने वाला मिस्र दूसरा देश है। तो प्रश्न अगर बनता है 2024 में दूसरा देश कौन सा है जो कि मलेरिया मुक्त घोषित हुआ है WHO द्वारा, तो यह हो जाएगा मिस्र यानी कि इजिप्ट। तो पहला कौन सा, पहला कौन सा था? तो पहला था 2024 में मलेरिया मुक्त घोषित होने वाला केप वर्डे। केप वर्डे का लोकेशन क्या है? जैसे कि काबो वर्डे भी कहते हैं। अटलांटिक महासागर में एक द्वीपीय देश है, द्वीप है जो कि अफ्रीका महादेश के अंतर्गत आता है, केप वर्डे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है दाना चक्रवात। हम लोगों ने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि दाना चक्रवात 24 अक्टूबर को उड़ीसा की तट से टकराने वाला, बंगाल की खाड़ी में यह चक्रवात उठा है। इसका नामकरण कतर ने किया है, कतर देश ने इसका नामकरण किया है, जिसका अर्थ होता है उपहार या उदारता। तो इसका लिस्ट किस तरह से बनता है, जो नामकरण होता है चक्रवात, उसका लिस्ट मैंने एक बार दिया था, आज भी मैं लिस्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप लिस्ट को देख लीजिएगा। देखिए ये कंप्लीट लिस्ट है, इस लिस्ट को अपने पास आप रख लीजिए और यह जूम करके आप देख सकते हैं। देखिए मैं इसे जूम कर रहा हूँ, कतर को दिखा रहा हूँ। ये कंप्लीट लिस्ट है, जितने भी नामकरण होंगे तेरह महा तेरह देशों द्वारा जारी किए जाते हैं। तो ये कतर है और कतर द्वारा यह नामकरण किया गया है कतर, यह कतर है, इसके सामने देखिए ये नाम है दाना, इस नाम को ये लिस्ट कंप्लीट का यूज कर लिया गया है। अब सेकेंड लिस्ट जो है इसका यूज किया जा रहा है। सेकेंड लिस्ट में दाना तक हम लोग पहुंच गए हैं। इसके बाद जो चक्रवातीय तूफान आएगा अरब सागर, यह बंगाल की खाड़ी में, सऊदी अरब द्वारा सुझाए गए नाम को फेंगल को यूज किया जाएगा। तो ये नामकरण कंप्लीट लिस्ट, ये बहुत बड़ी लिस्ट अभी तक चलती रहेगी, तो इसको आप लोग के पास रख लीजिए, हमेशा ये काम आएगा। चौबीस में जो चक्रवात आए हुए हैं उसका एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि प्रश्न यहाँ से ही बन सकते हैं। रेमल जो तूफान आया था बंगाल की खाड़ी में आया था, ओमान द्वारा इस नाम को सुझाया गया था। रेमल का अर्थ होता है रेत, रेमल का अर्थ होता है रेत। असना, असना भी चक्रवात तूफान आया था, अरब की अरब सागर में यह आया था, पाकिस्तान द्वारा नाम सुझाया गया था, जिसका अर्थ होता है प्रशंसा। असना का अर्थ प्रशंसा होता है। एम्पिल तूफान 2024 में आया था, जापान में आया था, यानी कि प्रशांत महासागर में आया था। सान सान जापान के क्षेत्र में ही आया था, यानी कि प्रशांत महासागर में यह भी आया था। अल्वारो तूफान मेडागास्कर में आया था, यानी कि हिंद महासागर में आया था। मेडागास्कर जो कि अफ्रीकी देश है, तो यानी कि हिंद महासागर में यह तूफान आया था अल्वारो। यागी तूफान बहुत जबरदस्त आया था दक्षिणी चीन सागर, यानी कि प्रशांत महासागर। ऑप्शन में दक्षिणी चीन सागर भी हो सकता है या फिर प्रशांत महासागर भी हो सकता है। चीन और वियतनाम को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया था। हेलेन तूफान अमेरिका में फ्लोरिडा के पास आया था, अटलांटिक महासागर में। अभी एक साथ तीन तूफान आए थे, मिल्टन, क्रिक और लेस्ली। मिल्टन सबसे ज़्यादा प्रभावित किया था फ्लोरिडा के तट को, अमेरिका में ही आया था, अटलांटिक महासागर में। ऑस्कर तूफान आया था क्यूबा महाभा महा बहामास सॉरी बहामास से स्टार्ट हुआ था और क्यूबा को सबसे अधिक क्षतिग्रस्त किया था, सबसे अधिक प्रभावित किया था ऑस्कर तूफान कैरेबियन सागर में। क्यूबा कहाँ है? कैरेबियन सागर का द्वीपीय देश है, बहामास भी द्वीपीय देश है। अभी दाना तूफान आया है बंगाल की खाड़ी में, जिसका अर्थ उदारता होता है, नामकरण कतर द्वारा किया गया है। तो यह कंप्लीट लिस्ट थी। और एक पॉइंट ध्यान, ध्यान कर लीजिएगा, यागी तूफान जो आया था जो दक्षिणी चीन सागर में, इससे प्रभावित देशों को प्रभावित देशों को सहायता पहुंचाने के लिए भारत ने ऑपरेशन सद्भावना भी शुरू किया था। इस पॉइंट को भी ध्यान रखना है। और एक प्रश्न अगर बन जाता है कि तो 2024 में सबसे पहला चक्रवातीय तूफान कौन सा आया था, तो बन जाएगा अल्वारो, जो कि मेडागास्कर में आया था, सबसे पहला तूफान 2024 का। चौथी परमाणु संचालित, परमाणु से चलने वाली बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी को लॉन्च किया गया है। इसका कोड नेम रखा गया है एस फोर स्टार। इसका कोड नेम है एस फोर स्टार। इसका जो औपचारिक नाम की घोषणा नहीं की गई है, परंतु यह औपचारिक नाम जो है I N S Arindam Aridhaman हो सकता, अरिदमन हो सकता है, क्योंकि इसके बाद जो तीन जो हैं इनमें से I N S चक्र है, जो कि लीज पर लिया गया था, परमाणु पनडुब्बी है। दो भारत का आईएनएस अरिहंत जो कि स्वचालित है अभी भी, आईएनएस अरिघात, ये दो पनडुब्बी परमाणु पनडुब्बी पर, परमाणु से संचालित होने वाली ये पनडुब्बी ये सक्रिय है नौसेना में, समुद्र में सक्रिय है। और अब आ गया है एस फोर स्टार। नेक्स्ट है क्रिकेट से न्यूज है, सूज बेट्स, ये न्यूजीलैंड की महिला प्लेयर है। इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे अधिक मैच खेलने वाली ये प्लेयर बन गई हैं। इसका नाम न्यूजीलैंड की। इन्होंने 334 मैच खेला है अब तक और किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? तो मिताली राज भारतीय महिला क्रिकेट प्लेयर का रिकॉर्ड तोड़ा है। इनका रिकॉर्ड 333 मैच खेलने का रिकॉर्ड है। क्रिकेट की बात चली है तो टी ट्वेंटी क्रिकेट नाइन्थ जो अभी संपन्न हुआ है, नाइन्थ तो चौबीस T twenty world cup USA और वेस्टइंडीज़ में खेला गया था, जिसमें भारत ने विजेता विजय बना था और साउथ अफ्रीका को हराकर यह विजय हासिल किया था। दसवां 2026 में आयोजित होगा टी ट्वेंटी पुरुष वर्ल्ड कप, भारत और श्रीलंका के बीच आयोजित होगा। ग्यारहवां 2028 में T twenty world cup Australia और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। बारहवां 2030 में टी ट्वेंटी पुरुष वर्ल्ड कप इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड में आयोजित किया जाएगा। उसी तरह से अभी संपन्न हुआ यूएई में नौवां टी ट्वेंटी महिला वर्ल्ड कप 2024 का, जो कि बांग्लादेश में होना था परंतु यूएई में संपन्न हुआ। विजेता न्यूजीलैंड की टीम बनी है। किसे हराया? साउथ अफ्रीका को हराया है। उसी तरह दसवां टी ट्वेंटी महिला वर्ल्ड कप 2026 इंग्लैंड में आयोजित किया जाएगा। जब जब खेल की बात चली है तो साथ ही साथ पेरिस ओलंपिक का भी ले लीजिए। पेरिस ओलंपिक तैंतीसवां पेरिस ओलंपिक था, 2024 में पेरिस में आयोजित किया गया था। उसी तरह समर और विंटर ओलंपिक, ये समर ओलंपिक था दो हज़ार छब्बीस दो हज़ार चौबीस का। विंटर ओलंपिक 2026 में आयोजित किया जाएगा। कहाँ होगा? मिलान कोर्टिना इटली में आयोजित किया जाएगा। ये दोनों शहर इटली के हैं, मिलान और कोर्टिना। 2028 में समर ओलंपिक आयोजन होगा लॉस एंजल्स में, अमेरिका में। 2030 का समर विंटर ओलंपिक अल्पास यानी कि फ्रांस का यह शहर है अल्पस, फ्रांस में आयोजित किया जाएगा 2030 का विंटर ओलंपिक। 2032 का समर ओलंपिक ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा। 2034 का winter Olympic Salt Lake City USA में आयोजित किया जाएगा। इस पॉइंट को भी रख लीजिए, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रहा हूँ। आईपीयू यानी कि international parliamentary union, international parliamentary union का एक सौ इक्यासीवां देश सदस्य बन गया है जमाइका। और इसकी बैठक कब हुई थी? आईपीयू की बैठक एक सौ उनचासवीं बैठक हुई थी तेरह से सात अक्टूबर 2024 जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी। और इसमें भारत की ओर से पार्टिसिपेट किए थे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी पार्टिसिपेट किए थे तेरह से सत्रह अक्टूबर के बीच में। एक सौ पचासवां इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री यूनियन बैठक क्या कहाँ होगा? तो ताशकंद उज्बेकिस्तान में होगा। जमैका की राजधानी क्या है? किंगस्टन है।
करेंसी क्या है? जमैकी डॉलर है। प्रधानमंत्री इसके क्या कौन है? Andrew Holness, Holness, Andrew Holness, Holness. अभी इनका भारत दौरा भी हुआ था, जमैका के प्रधानमंत्री का भारतीय दौरा भी हुआ था। उसी दौरान, भारत यात्रा के दौरान ही जो न्यू दिल्ली में न्यू दिल्ली में स्थित उच्चायुक्त बिल्डिंग यानी हाई कमीशन बिल्डिंग जो है, उसके सामने जो रोड है, उसके रोड का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जमैका मार्ग कर दिया गया है, जमैका मार्ग कर दिया गया है। इस पॉइंट को भी ध्यान रखना है, प्रश्न यहाँ से भी बन सकते हैं। अठारहवां प्रवासी भारतीय दिवस 2025 में आयोजित कहाँ किया जाएगा? भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में आयोजित किया जाएगा। 8 जनवरी से 10 जनवरी 2025 के बीच इसका आयोजन होगा और इसी समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रवासी भारतीय तीर्थ एक्सप्रेस का शुभारंभ भी करेंगे। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा, लाइक अभी ही कर दीजिए क्योंकि हो सकता है लास्ट में आप लोग भूल जाइएगा फिर लाइक करने, अभी फटाफट से कर दीजिए। नेक्स्ट है world city world steel association के नए अध्यक्ष बन गए हैं टीबी नरेंद्रन। टीबी नरेंद्रन ये दूसरे भारतीय वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष बनने वाले दूसरे भारतीय हैं। तो पहले कौन थे? पहले सज्जन जिंदल थे, सज्जन जिंदल थे। इन्हें ये 2021 में वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष बने 2021 में। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन एसोसिएशन की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में होती है। इसका मुख्यालय ब्रुसेल बेल्जियम में है। और एक पॉइंट जान लीजिए, टीबी नरेंद्रन वर्तमान में क्या है? तो टीबी नरेंद्रन वर्तमान में टाटा स्टील के एमडी और सीईओ हैं। टाटा स्टील के एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं, chief executive officer. E S S I, E S S I यानी कि यूरोपीय European sky shield initiative October 2024 में इसमें शामिल किसे किया गया है? स्विट्जरलैंड को शामिल कर लिया गया है। लक्ष्य क्या है? इसमें शामिल होने से फायदा क्या है? इसमें शामिल होने से, इस ग्रुप का मेंबर बनने से एयर डिफेंस सिस्टम में, उस राज्य को एयर डिफेंस सिस्टम में मजबूत बनाने के लिए इसमें लक्ष्य हासिल कर लिया जाता है। चौबीसवीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2024, पैरा है यह ध्यान रखिएगा, पैरा तैराकी 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? गोवा में किया गया था। 19 से 22 अक्टूबर 2024 के बीच गोवा के पणजी में इसे आयोजित किया गया था। आशा करता हूँ लोग सेशन पसंद आया होगा और टाइम वेस्ट करने का मैंने प्रयास नहीं किया, एक भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टाइम मैंने लेने का प्रयास नहीं किया। सोचा हूँ एक एक पॉइंट को मैं समय का कीमत, एक एक सेकेंड का कीमत, मैं आप सभी की कीमत जानता हूँ, इसलिए एक एक सेकेंड का मैंने यहाँ उपयोग किया है। आशा का सेशन पसंद आया होगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।